बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी family physician doctor Kausar health care channel से आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है vitamin D की डेफिशिएंसी, यानी vitamin D की कमी। Vitamin D की कमी ना सिर्फ़ हमारे मुल्क में बल्कि पूरी वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा कॉमन है। और जैसा कि आपको पता है कि हम vitamin D जो है वो ज़्यादातर सूरज की शुआओं से हासिल करते हैं, यानी जब सूरज की शुआएँ हमारी स्किन के ऊपर पड़ती हैं तो हमारी स्किन जो है वो vitamin D सिंथेसाइज करती है। और ये जो vitamin D होता है ये इनएक्टिव फॉर्म में होता है और हमारे जो किडनीज़ हैं इसको एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। इसके अलावा vitamin D हमारे कुछ फूड्स में भी होता है, जैसा कि फ़िश है, फ़िश लिवर ऑयल है और फोर्टिफाइड सीरियल्स हैं। इसके अलावा कुछ ऑयल्स होते हैं जिनको विटामिन ए और डी से फोर्टिफाई किया होता है। इसी तरह से एग योक्स हैं, पोल्ट्री की दूसरी चीज़ें हैं, इन सब में vitamin D पाया जाता है। Vitamin D हमारी स्केलेटन की मेंटेनेंस के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि vitamin D अगर नहीं होगा तो हमारी इंटेस्टाइन में से कैल्शियम एब्जॉर्ब नहीं हो सकता, जिसकी वजह से हमारी जो हड्डियां हैं वो कमज़ोर होना शुरू हो जाती हैं। अगर बच्चों के अंदर vitamin D की डेफिशिएंसी हो जाए तो बोन्स जो हैं वो इतनी सॉफ्ट हो जाती हैं कि मुड़ना शुरू हो जाती हैं, इसको हम rickets कहते हैं। इसी तरह से यंग एडल्ट्स में अगर vitamin D की कमी हो जाए तो पेल्विस की बोन जो है वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होती है और थाई के मसल्स, और इस कंडीशन को हम osteomalacia कहते हैं, यानी मरीज़ को चलने फिरने में मसला होता है। इसी तरह से बुज़ुर्ग हैं जिसके अंदर अगर vitamin D की डेफिशिएंसी हो जाए तो osteoporosis हो जाती है, यानी बोन्स जो है उसके अंदर से कैल्शियम निकल जाता है और बोन्स इतनी ज़्यादा वीक हो जाती हैं, उनकी डेंसिटी कम हो जाती है कि वो फ्रैक्चर्स का बहुत ज़्यादा ख़तरा होता है उनको। तो अब देखना ये है कि ऐसे क्या रिस्क फैक्टर्स हैं जिससे हमें vitamin D की कमी होती है। सबसे पहले तो ऐसा हो सकता है कि हमारे खाने में ही vitamin D कम हो, यानी हम ऐसे प्रोडक्ट्स जो है ना वो नहीं ले रहे खाने में जिनमें vitamin D होता है। इसके अलावा कुछ लोग बहुत ज़्यादा टाइम जो है वो इनडोर गुजारते हैं, यानी बड़े बूढ़े हैं वो ज़्यादातर बाहर नहीं जाते, और इसी तरह से कुछ ख़वातीन हैं जो सिर्फ़ घर में रह के काम करती हैं, तो इस तरह से वो लोग धूप के अंदर नहीं जाते, जिसकी वजह से vitamin D की डेफिशिएंसी हो जाती है। कुछ लोग होते हैं जो कि बाहर जाते वक्त बहुत ज़्यादा कवर्ड क्लोथ्स होते हैं उनके और सनस्क्रीन बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से जो सूरज की शुआएँ हैं वो ब्लॉक हो जाती हैं और vitamin D जो है वो नहीं बनता। इसी तरह से कुछ लोग डार्क स्किन के होते हैं और डार्क स्किन में मेलानिन पिगमेंट होता है और मेलानिन पिगमेंट जो है वो सनशाइन को ब्लॉक करता है। इसी तरह जो लोग मोटापे का शिकार हैं, vitamin D क्योंकि फ़ैट सॉल्युबल विटामिन है, इसलिए वो ज़्यादातर फैट सेल्स के अंदर चला जाता है और कमी जो है ना उसकी वाक़ हो जाती है पूरे जिस्म में। और कुछ लोगों में किडनी डिजीज़ होती है, लिवर डिजीज़ होती हैं, जिनमें vitamin D की डेफिशिएंसी हो जाती है क्योंकि इसकी इनएक्टिव फॉर्म एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट नहीं हो सकती। इसी तरह से कुछ डाइजेस्टिव ट्रैक्ट की डिजीज़ होती हैं, यानी क्रोन्स डिजीज़ है, सिलेक डिजीज़ है या इरिटेबल बाउल सिंड्रोम है, इनमें एब्जॉर्प्शन जो है कैल्शियम की नहीं होती और vitamin D की भी कमी हो जाती है। अब कैसे पता चलेगा कि आपको vitamin D की कमी है? कुछ इसके साइन सिम्टम्स जो हैं वो तो बड़े ऑब्वियस होते हैं, यानी मरीज़ जो है वो ये कंप्लेन करता है कि उसकी हड्डियों में दर्द हो रही है, जोड़ों में नहीं, हड्डियों में दर्द हो रही है, हाथों की, पाँव की, इसी तरह से बैक एक है, बैक के मसल्स में पेन है या पूरी बॉडी के मसल्स जो है ना उसके अंदर खिंचाव है। लेकिन ऐसा भी है कि इसके कुछ साइंस एंड सिम्टम्स बड़े वेग से होते हैं, यानी जब तक आप लेवल चेक नहीं कराएंगे आपको पता नहीं चल सकता कि आपके अंदर vitamin D की कमी है। वो क्या है कि कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी नींद भी पूरी होती है और कोई और मसला भी नहीं होता, लेकिन वो हर वक्त थकावट और फटीग महसूस करते हैं। इस तरह के लोगों को भी vitamin D का लेवल ज़रूर चेक कराना चाहिए। कुछ लोग बार बार बीमार होते हैं, यानी उनको नज़ला ज़ुकाम होना, खांसी होना या चेस्ट इन्फेक्शन होना, उनको भी अगर vitamin D का लेवल चेक कराया जाए तो कई दफ़ा कम आता है और vitamin D देने से उनकी अक्सर बीमारियां ठीक हो जाती हैं। इसी तरह से देखा गया है कि डिप्रेशन के मरीज़ों को जब vitamin D दिया जाता है तो उनका मूड भी इम्प्रूव हो जाता है। hairloss का मसला भी ऐसे लोगों में ज़रूर हो सकता है जिनके अंदर vitamin D की कमी हो। तो आपने क्या करना है कि vitamin D का लेवल अगर इस तरह की सिम्टम्स आपको आ रही हैं तो आप ज़रूर चेक करवाइए, क्योंकि इसके लिए बहुत सारे supplements कैप्सूल्स की शक्ल में, टैबलेट्स की शक्ल में या इंजेक्शन की शक्ल में मौजूद हैं।
और इसके अलावा कोशिश करें कि आप रोज़ाना कम अज़ कम तीस मिनट तक धूप ज़रूर लें। और ये धूप आपने कैसे लेनी है, ज़रूरी नहीं है कि आप लोग बहुत ज़्यादा जलती धूप में जाके बैठें। ढलती धूप में भी आप थोड़ी देर अगर बाहर निकलें और ये धूप जो है आपकी गर्दन के पीछे आपके हाथों पाँव पे लग रही हो तो ये इनफ है vitamin D बनाने के लिए। और ये भी देखा गया है कि जो बच्चे ब्रेस्ट फीडिंग पे होते हैं उनमें भी vitamin D की कमी हो जाती है, क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क में vitamin D इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं होता, इसलिए इस तरह के बच्चों को भी supplements देने बहुत ज़रूरी हैं। उम्मीद है आज की वीडियो से आपको ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिली होगी कि vitamin D की डेफिशिएंसी से क्या क्या सिम्टम्स हो सकते हैं। अगर ऐसा कुछ है तो आप अपना ब्लड लेवल ज़रूर चेक कराइए। वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।